I day अण यहां पर वन तुल्छी बहुत अद्सफों विस्नु यहां पर वन तुल्छी भव्य得ц है ३ाथियों आपको बताउं यहां पर ज़ो यह इसली वरäg फार रहे है जंगल का चारो तर्प तुल्छीा है फूरा पूरा दिखाई पूरा पूरा तुल्ची वन का ए宅 ये कह renewed आपको चेतरो कि घंगलों में वंधा औरनांट के जंगलों में देखने की मिला जेग गुरुटे हर मादेओ जेग गंगा मयाकि पार कर रहे हैं बब से yine अब iki है नदी आचुकिए अब जहां नदी पार कर रहें यहां पर यह गहराई है थोड़ी सी हमे ऑफ पार करनी है क्योंकि उस पार संत्य दर्शन जिनके करने जा रहे हैं हम यह कहें कर देखते हैं ऊप use ने किस परकार करने के मैं मेरी पूरी कोशिश रहेगी लेकिन पहले यहाँ देखते हम और विश्नु भाई दोनों से कहेंगा विश्नु आगे पिछे करते हैं एक साथ हम पार नहीं करें कि युक्ड पानी गहरा बहुत है तो कम से कम मैं डूब विश्नु बचा ले और विश्नु तो डूब नी सकता तेड़न आता है इसको तो है ना हाँ और मुझे आता नहीं है चल विश्नु पहले पार कर ले अ साथियों आप सभी को संतों के दसन करवाने के लिए इतनी हम कठिन संगर्स करके संतों के दसन करवा रहे हैं आपको किस परकार लग रही है हमारी यात्रा और कब से कम होंसला बढ़ा दिया करो बहुत जाने भाई देखते हैं सस्क्राइब बहुत कम है तो सस्क्राइब करके म मेरा हंसला और बढ़ता रहे, धर्म की रियात्रम, और गहरा ही तक, और गहरे गहने जंगलों में जाता रहूं, आपको क्या लगता है, आप हंसला बढ़ा रहे हूं, जिन भायों ने सस्क्राइब किया उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और जिनों नहीं किया वो कर दे यहाँ पानी के अंदर मेंडेक और काई दोनों एक शाथ आजाते हैं तो दूर गटना सम्भावित छेत्र हो जाता है कि विशनों थोड़ा प्राइब कि शाथियों हम थोड़े से थगे चलते चलते कम से कम बहुत ज्यादा चले जंगल में किलोमेटर का तो पता नहीं चलता लेकिन देड़ बजगय है और लमसम 10 बज़े हम आए इस जंगल में थोड़ा से विश्राम करते हैं फिर आगे जर्निश्रू करते हैं आप सबी से एक बात कहते हूं आज जो भजन कर रहे हैं भक्ति कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है लेकिन अग केंगे sandy हम अच्छी बात में अच्छी बात मेरा नुवोताहख है है संदर्षन का बड़ा फलैंए उद्था के बड़ा अच्छा लगता है इन आगा कई कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का दोस्त संतों के चन्रों का दास्त मैं कंया थर्म कि यात्राम एक बार फिर संतों की सीरीज में मैं हाजर हूं आज जिन संतों के देशन करवाने जा रहा हूं वह कह सकता हूं जो आई-स की तेहरी की हुई है ड्रामा फिल्मों में काम किया अनेक उपरकार के काम करने के बाद आज उनकी उम्र 18-20 साल की है और उन्होंने सारा जीवन जी के एक संत बने इस नवी उमर में उन्होंने संत बने अभी तो उनसे हम जीवन के बारे में जानेंगे और वो सीधा संत बनने के बाद सीधा जंगल में कांत आ गए तो यह चकाचौंट की दुनिया को एक साथ जटके से छोड़कर और यहां जंगल माएं ऐसे संत के आज देशन करेंगे जो आईस बनने की जगे यह बने संत आईस की जगे संत क्यूं बने यह हम देखेंगे आज उनके जीवन के ऐसे रोचक तत ही हमारे सामने आएंगे जिससे आप भी अपनी प्रेना बनाएंगे यह आप अपनी जीवन का उसमें हिंसा लगे तो मुझे जुरू बताना उनके विचार लेके आप मुझे जुरू बता अब इन संतों के पास चल रहे हम चलते हैं और आज पिछे चले ना कोई किसी का भोजन बनेगा आज हमारी पंगत कर देगा कोई कर देखने वाले समस्त भारतवाशों के तरफ से आपके चौनम साख साथ डंबत पढ़नाम सिवकार करें अरुंदाज जी सबसे पहले यह बात आती है जैसे कि आप एक यंग जनरस ने हाला कि उम्मर में शरीर की कुछ नहीं है एकसा मैं कहूंगा नहीं क्योंकि सादू से ना पूची जात ना पूची उम्मर यह कहा गया है तो हम आपकी उमर के बारे मजिकरनी करेंगे लेकिन आ कि आप सबसे पहले संत बनने की सोची यह अभी जब बियास सी जब कर रहे थे हम तो वहां कि पढ़ाई का जितना भी करते थे तो बहुत एक मतला वहां एक टैंशन क्रियेट होता था जो भी मतला दमाग में रहता है कि यह पेपर देना है नौकरी का यह बदा होच पॉंच सबसे रहते हैं मैं तो फिर उसके बाद दर्शन सास्त्र का जो था साथ में एक टॉपिक था उसमें तो वह साइकोलोजी वाला था जब साइकोलोजी में मैंड से संबंदे दमाग से संबंदे चीजें जब थी तो फिर मुझे उसमें थोड़ एंट्रेस्ट आया मैं अगर बहुते करूप में साइंटिस ने खोज लिया फिर जो मन, बुद्धी, संस्कार ये सारी चीज हमको आकरसित करीं मैं का अगर इसको जान लिया तो समझ जाते हैं क्या है व्यक्ति के अंदर क्या नहीं है तो फिलोस्फी को फिर में और गहराई से पड़ा फिर उसके अंदर लोगों का अनभव मैंने बहुत अच्छे सोन का अध्यन किया फिर साती साथ फिर मैंने साधना ये कांत में अपना सवरू कर दी साधना जो मार्ग थे सब को थोड़ा थोड़ा अपनाया क्या है फिर उससे में बहुत सांती मिली फिर उसको फिर मैंने जीवन में अब यही क किसी कि अठार बनना ayah या जो भी बड़े बड़े पोष्ट पर जाना सबका टीयारी करना सुनु रइन कारेट तो एक सब से पहले मैंद आपनाय मेें तयार किए घृतर किया मैंने को समय के लिए मैंने आपनाय को जाना आपनाय को जाने के हैं भोह बनना एं टो यहां चलो से pandिया हम आ ani कियाजただ क्या है यह सी जैनने के लिए अपनाई किया तो व भावनाओं का क्यों वह हूटा उस हिसाब से सोचना बढ़ता ऐसा ग्ऌपारी किया सोच रहती, जो सरावी करता, चोर कि कया सोच रहती है, तो तो ये इनर बोडी जो होती है, आउटर बोडी कोई ने जानता है, हम जैसे अपने अपने दो होते हैं, जैसे मैं अरोड़ास जो को हुखिए हूँ, और बच्चपन से देख रहा हूं तो जो अरुडदास जिसे मैं जानता हूँ वही मेरे साथ जाएगा और यह यही रहा जाएगा तो इसका तो कोई महत है नहीं आप सामने वाला चाहे तनी छवी बना ले अरुडदास को देखके अपने मरजी से लेकन मैं तो बो नहीं बन प से खोजूँगा और यह ऐसा नहीं है कि समाज में रहके नहीं कर सकते हैं वहां भी कर सकते थे गिरस्तासरम भगवद गीता बताया भी है फिर भगवद गीता का पड़ा फिर उमने इसको बहुत मानसे मजवूती के लिए बहुत सारे सास्त्र भी पड़े ताकि मन में यह सं कृप संum के द्याख निवरे खंश्रीब्ध में लिए पकड़ इनकारी यह ओ परिंटेंग करें स्कैचिंगं करते हैं फेस केंचिंक करते हैं को समय तब हो Phase समय बहुत सारी की चीजिईखों से क्या करनी से क्या देमाग खुल जाता है अनभाव जितने जानद होते दमाघ कि गति उतनी तेज हु जाती है और एकी तरह का काम करने से थोड़ा जो खुलता नहीं है कई तरह को दूमाग करना चाहिए दमाग की छंता कम रह जाती है कि करकेट में देखा हुगा मैं जो मैंत सिंग दोने के अगर परफॉर्मंस थी तो फटवाल खेलते थे तो उससे ऐड तो दिमाग का जितना इस्तमाल कर लोगे न जितना नई नहीं चीज़ों लगाओ गए तो वह क्रियेटिविटी लाता है अब यह सारी चीज़े करने के बाद अब हमने का अब हमको जानना है वास्तविक्ता क्या है जीवन की यह तो होती है ट्रैनिंग कि एक बच्चा पैदा हुआ उसके बाद परवार में रहके जैसे महलों में रहा बैसे उसके संसकार बनते हो चलता है और कुछ होते हैं पूर जनम के संसकार वेक देते रहते हैं अगर हम यहां आया तो जाहर से बाद पूर जनम के संसकार होंगे इतनी चीज़ों हमने इसी को क्यों पक्काम किया तो कहीं न कहीं उसका प्रवाव होगा इस तरह से पूरी जनम कभी प्रवाव हो सकता हो नहीं तो नए संसकार बनने के लिए ही नया जनम होता है अगर पूरी संसकार कर रहे हैं ठीक अगर नहीं है तो नया संसकार बनाने के ल नई जनरेशन में संदेश यही है कि देखो जो बहुतिक कर्म है वो तो करने ही करना है बहुतिक कर्म जो संसार में नौकडी है अपना पढ़ाई है वो तो करनी करना है लेकिन जो मांसिक कर्म है जो मिर्तिव के बाद भी हमें रहता है जो संसकार जिसे हम लेके जाते हैं जो ह कर्मों को अच्छा करें बहुते कर्म भी अच्छा करें जिसे मन सांत रहे अच्छे से आप अपना जो भी काम कर रहे हैं व्यापार कर रहे तो सुकुम से करें ठीक है और नौकरी भी कर रहे तो सांती रहे उसमें मन में सांती रहे लोग आस पास का समाज भी अच्छा बने औ या मूवी देखने में लग जाते बच्चों का एक समय यूटूब का है कहीं कोछ है, सोसल मीडिया, देखो, हर चीज जानो, जानने के परपस से उसको देखो, नकि जीवन उसी में खपा दो, जीवन बहुत मैतूर होता है, बड़ी मुश्किल से मिलता है, अब आंगे का पता से हाला साता है, अंदर से डर है, और समझ गए इसको तो जीत जाओगा, नहीं समझ पर तो सपूरा जीवन असी डर डर के निकल जाता है, जैसे कि मराजी में एक छोटी सी बात जाने से आपको मैंने वी देख आप योगा के बारें बात करे थे, योगा आपने करते हो निती हैं, तो इस साधन को स्वस्थ रखने के लिए, योगा बगारा है, प्रलायाम है, तो कुछ करने चाहिए, हर व्यक्ति को करने चाहिए, अपनी जीवन में एक्सराइज योगा है, जो भी अपना करते बने, करो, यह नहीं कि बहुत डिफिकल्ट आसन करो, इतना करो कि सरीर स यह सुद्धी बनी रहे, यह जरूरी है जीवन में, साधन को स्वस्थ रखने के लिए बस इसका परपा जितना है, और साधना के लिए फिर जैसे अठियों बगारा हो जाता है, जो साधना करते हैं, वो पुर डेटेल से हो जाता है, उसके लिए उन सामान पर व्यक्ति को ज तो क्यों आपने घर के आगा? अंतरमन में तो था, पुर जाता है, लेकर सामने वाले को देख के लिए लगेगा, कि इसने कुछ दिन पैंटिंग करें फिराइस करें तो यह भटा करा इसको जो निश्चितनी हो रहा है, तो उनको मेरा जीवन लगा बटकाओ, और मुझे लगा खोज, कि मैं जीवन के खो तो पता नहीं होता उनको कि हम क्या गर रहें अंदर बैठे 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 एक चीज और आपके सामने, हमारे जाद सामने घटना घटी है, जैसे हम कभी समाज में अभी जन दर्शन कर ने करनें, आप तो साही तक सुना ओगा धरम की यातरा है और कने एक कि शनमा से और आप कर दोडियोञाते हैं। सथसंग करते हैं। उससे क्या ह Hautा हूं, मैरी मैं था सुरू बातमा, मुझे अपशादना करना थछी दूड़ना था। मैरे मेरे दमाख में आए कि मैं भी जंगल जाउंगा। लेकिन जंगल में जाने से पहले कई सवाल आ जाता है। जाएंगे कैसे जाएंगे कौन सा जंगल सही है कैसे मातमा है क्या नहीं है अब मैंने जब वीडियो देखोगे तो उसमें क्या हो जा थोड़ा हिम्मत आ जाते हैं कि जब यह मातमा पड़े तो हम क्यों ने कर सकते हैं तो यह सबाल जब आ जाता है तो यह कर सकते तो मैं क्यों क्यां नहीं कर सकता हूं, तो यह हिम्मद देता है, और सत्संग जब आप करते हो, तो उस सत्संग से भी ज्ञान बहुत कुछ मिलता है, अजब आप गहराई से जब जाते हो, सवाल ठीक है, जितना भी जाते ह। बहुत कामका हैं, उतना ही सारे वीडियो देख ले जाए, कई स सारे महातमाओं के इंटर्वी उने गान देते हैं जो भी सत्तसंग में बताते उतना भी सुन लिए जाए तो काफी आधए जयसे कि मराजी के जीवन का ना लगे मराजी के पास वापस आएंगे क्योंकि मराजी जैसे साध्ना करेंगे तो में कहीं पर भी जैसे नवद्धा पर करके आपको बताऊंगा पूरा जीवन इनका कैसे बदला है जो आप देख पाएं के दूसरा रूप यह आज देख पाएं के दूसरा रूप क्योंकि कहते हैं ना सोच सोच सबसे बड़ी अगर जैसी रखोगे वैसा आप आवश्य बनोगे जीवन की सबसे बड़ी है आपकी नीव बनाने वाली आपकी सोच है अगर जैसी पॉजिट्व सोच होगे तो आपको पॉजिट्व बनाएं कि नेगिट्व सोच होगे नेगिट्व मराई मराजी के आपके ससंगली कैसी लगी मुझे एक बार फिर बता देना धर्म की यात्रा से जुड़े रहने के लिए महात्मा के साथ तब तक जैहिंद वंद्य महात्म हर अर्मा देव जैसीर किस्ना जैसीरा देव जैसीतारम हे नात हे मिरे नात मैं आपको भुलूनी जै गुरुदेव जै सभी संत महात्माओं की